तो स्वागत है आप सब्सक्राइब के नहीं वीडियो में अभी मैं जाना हूं साइक्रिंग करने के लिए और प्लस ड्राइविंग सेखने के लिए तो आज की इस वीडियो में आपको ऐसी तीन चीज़े बताने वाला हूं जो आपको याद रखनी है हूं वाकाउट करते समय तो पहली चीज़ यह है कि आप जब भी वाकाउट करते हो तब यह इस एक बात का ध्यान दखना आप अच्छे से वाकाउट करो जब भी आप वाका आपको उसी दिन पहल दर्द नहीं होगा उसी आपको पहनी आपको पहनी होगा युकि आपने अच्छे से वाकाउट किया है और हएक और चीज़ ना वाकाट करो ना कि उसे ज्यादा ना फिर उसे कम तर्पा जो वाकाट रगा वह बहुत इफेक्टी ओगा और अच्छे से जब भी वाकाट करो तब उस्षर सही रखना बिल्कुल सही रखना आप मैं यह आप अगले वाले वीडियो में बोल चुकाओं कि आप कोशर सही रखना और दूसरी जो चीज है उसके इर्विडेट है तो दूसरी चीज है हमारी डाइट जब भी आप एकदम अच्छे ताह से मसल को ट्रेंड करते हो एक्साइस करते हो या फिर कुछ भी करते हो होम वाकाउट या फिर जीम में भी आप वाकाउट करते हो तो वह आप मसल करते हो मसल को तोड़ते हो और इस मसल को रिकवर करने के लिए आपको अच्छी डाइट चाहिए तो एक बात का ध्यान रखना कि आप एक्साइज जम अच्छा से परफॉर्म करते हो तो एक बात का ध्यान रखना कि आपकी डाइट हम इसा मेंटेन होनी चाहिए आप जो भी कर रहे हो टांस्वर्मेशन कर रहे हो या फिर बल्किंग कर रहे हो डाइट भी बहुत इंपर्टन ड्रोल प्ले करते हैं इसमें तो तीसरी तीसरी और आखरी चीज ये है कि सही से नींद लेना हमारा पहला जो गया अच्छी तांसे वर्क आउट करना और दूसरी चीज थी अच्छी से डाइट और इन दोनों को अच्छी तांसे वर्क करने के लिए आपको चाहिए एक अच्छी नींद साथ से आठ गंटे की नीन अब अच्छे से वाक आउट भी कर लोगे और डाइट भी मेंटिन कर लोगे पर अच्छे से सोगे नहीं तो उन दोनों का कुछ फाइडा नहीं है तीसरी लास्ट चीज थी श्लीप तो यह कहूँगा आप सबी से के साथ से आठ गंटे की नीन ज़रूर ले आप भले कुछ भी करते हो एक साइस करते हो काडियो करते हो कुछ भी करते हो कुछ नीद अच्छे साह से लेनी ही लेनी है तो अभी इन शॉर्ट में बता देतों ती चीज़ें क्या थी पहली अच्छे से वर्क आउट करना दूसरी अपनी डाइट मेंटेन रखना और तीसरी और सबसे इंप्वर्टेंट है स्लीप हां सोना स्लीप यानि कि सोना साथ से आठ गंटे कि तो बस आज का बस यही वीडियो था मिलें के अगले वीडियो में जैहिन बादे मात्रों